श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दोस्तों, महा महीने की गुप्त नवरात्रि शुरू हो रही है। साल में चार नवरात्रि मनाई जाती हैं, दो गुप्त नवरात्रि और दो उजागर नवरात्रि, जिसमें कि गुप्त नवरात्रि नौ दिन की है। ये दस महाविद्याओं की पूजा अर्चना गुप्त तरीके से की जाती है, इसलिए इसको गुप्त नवरात्रि कहते हैं। दोस्तों, ये जो नवरात्रि है वो 10 फरवरी से मनाई जाएगी और 18 फरवरी तक के लिए है। इस नवरात्रि महा महीने में शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से होती है और तंत्र साधना के लिए गुप्त नवरात्रि एक बहुत ही अच्छी और शुभ मानी जाती है। इसमें हम कुछ ऐसा विशेष उपाय बताएंगे कि पांच स्वास्तिक अगर आप अपने घर में बना देते हैं तो आपके घर में धन लक्ष्मी वैभव बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होगा, बिल्कुल भी धन लक्ष्मी की कमी नहीं आएगी। तो इसके लिए आपको क्या-क्या करना रहेगा इस वीडियो में हम पूरा डिटेलिंग में समझेंगे और आपको वो पांच स्वास्तिक कहाँ-कहाँ पर बनाने हैं और किस समय बनाने हैं, गुरु जी की कथा से सुने हुए हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले ये जान लीजिएगा, ये जो नवरात्रि है ये गुप्त रखी जाती हैं और इसमें आपको दस तारीख से शुरू हो रही है और अठारह तारीख तक के लिए रखी जाएंगी, ठीक है। तो इसकी जो घट स्थापना वगैरह है वो हम दूसरी वीडियो में शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। तो हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि आप पांच स्वास्तिक, अगर आप घर में बहुत ज़्यादा कलेश हो रहा है, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं बन रहा है आपके घर में, तो आप पांच स्वास्तिक अपने घर में इस तरीके से बना दीजिएगा, इस जगह पर बना दीजिएगा जिससे कि आपके घर में लक्ष्मी की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी और साथ ही साथ कोई भी बीमारी आपके घर में नहीं आएगी। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि ये जो दो गुप्त ल-, गुप्त नवरात्रि होती हैं, इनमें हम गुप्त तरीके से पूजा करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा फल मिलता है। जितना फल हमें नव चैत की और चैत की नवरात्रि और अश्विन की नवरात्रि जो होती है, कुंवार की नवरात्रि, उसमें फल मिलता है वो तो मिलता है। गुप्त गुप्त नवरात्रि में अगर आप उपाय कर लेते हैं तो आप धन से मालामाल हो जाते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आप पांच स्वास्तिक कैसे बनाएंगे। देखिए, उसके लिए आपको लेनी है एक चांदी की कटोरी और उस चांदी की कटोरी में आपको डालना है हल्दी। और अगर आपके यहाँ चांदी की कटोरी नहीं है तो भी आप परेशान मत होइए, आपको चांदी की कटोरी नहीं मिले तो आप कोई भी स्टील की कटोरी में या पीतल की कटोरी में आप एक चांदी का सिक्का डाल लीजिए। चांदी का सिक्का भी नहीं है तो आप एक छोटी कोई भी चीज़ हो, चांदी की हो, जैसे कि आ, कोई अंगूठी हो गई या कोई नंग हो गया, कोई भी कुछ भी थोड़ी सी भी चीज़ चांदी की होनी चाहिए। चांदी का तार हो गया तो उसमें आप थोड़ा सा चांदी का स्पर्श करा दें, ठीक है। उसमें कटोरी में आपको हल्दी डालनी है और डालना है गाय का देसी घी। घी से गीला करना है, हल्दी को पेस्ट बनाना है, पानी नहीं डालना है। अब मैं बताती हूँ कि आपको पांच स्वास्तिक कहाँ पर बनाने हैं। गुरुजी अक्सर अपनी कथाओं में बताते रहते हैं कि गुप्त महा दुर्गा का जो उपाय होता है वो बहुत ही खास होता है, महत्वपूर्ण होता है और अपने आप में बहुत ही ज़्यादा फलदायी होता है, शक्ति रूपी होता है। तो आपको दो स्वास्तिक सबसे पहले अपने मुख्य दरवाजे पर बनाने हैं। एक स्वास्तिक आपको दाहिने तरफ और एक बाएं तरफ, दो स्वास्तिक बनाने हैं। हमेशा ध्यान रखो, किसी भी चीज़ पर अगर आप स्वास्तिक बनाते हैं तो स्वास्तिक बिल्कुल भी कटना नहीं चाहिए। उसका बनाने का भी एक नियम होता है, उस तरीके से आप बनाइएगा। बिल्कुल भी क्रॉस का निशान नहीं लगना चाहिए। अगर क्रॉस का निशान लगता है तो वो स्वास्तिक फलदायी नहीं होता है, उसका कोई भी फल आपको नहीं मिलता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, स्वास्तिक कटना नहीं चाहिए। दो स्वास्तिक आप अपने मुख्य दरवाजे पर बनाएंगे और वहाँ पर माता दुर्गा का जाप करेंगे। फिर उसके बाद दरवाज़ा खुला रखना है, उसके बाद अंदर आना है। आपको क्या करना है, ये स्वास्तिक आप जो पर्वा के दिन, नवरात्रि के पहले दिन आपको शाम के समय करना है, जब आप पूजा अर्चना करें तब। तो आपको तीसरा जो है स्वास्तिक वो आपको बनाना है जहाँ पर आप पानी का स्थान है, आपके किचन में, आपके रसोई घर में परिंदा है, वहाँ पर आपको एक स्वास्तिक बनाना है, क्योंकि वहाँ पर पितरों का वास होता है और माता अन्नपूर्णा भी होती हैं। तो वहाँ पर एक स्वास्तिक बनाना है। ध्यान रहे स्वास्तिक कटना नहीं चाहिए। चौथा स्वास्तिक है वो आपको आपके मंदिर में बनाना है, क्योंकि मंदिर में जहाँ पर आपने माता दुर्गा की पूजा स्थापना की है, जोत जलाई है, वहाँ पर आपको स्वास्तिक बनाना है। जब स्वास्तिक बनाएंगे तो उस दौरान आपको पूजा अर्चना करके एक दीपक प्रज्वलित करना है। दीपक आपको लंबी बत्ती का प्रज्वलित करना है और ध्यान रहे अगर पांच दीपक हो जाते हैं तो आप पांच दीपक लगा दीजिएगा, दो दरवाजे पर, एक परंदा जहाँ पर रसोई घर है वहाँ पर, और एक अपने मंदिर में और एक अपने तिजोरी घर में। ध्यान रहे देसी घी का होना चाहिए, लंबी बत्ती का होना चाहिए दीपक। और अगर लाल बत्ती जैसे कलावा का बत्ती होता है उसका दीपक बने तो और भी शुभ माना जाएगा। चौथा दीपक मंदिर में लगाना है। पांचवा दीपक आपको लगाना है तिजोरी, जहाँ पर आप पैसे रुपए रखते हैं वहाँ पर आपको दीपक लगाना है। इस दौरान माता दुर्गे का आपको जाप करना है, उनके मंत्र का जाप करना है और ऐसे ही करके आपको पांचों दीपक प्रज्वलित कर लेने हैं, पांच स्वास्तिक हल्दी के बना लेने हैं। फिर देखिएगा आपके नवरात्रि पूरे भी नहीं हो पाएंगे और आपके घर में धन की आवक हो जाएगी।
धन कहाँ से आएगा वो आप सोच भी नहीं पाएंगे, लेकिन धन की आवक आपके घर में चालू हो जाएगी। ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को ज़रूर से कमेंट में जय माता दी लिखें।